प्यारे बच्चों, आज हम लोग सीखेंगे Oxford basic English grammar की exercise 3 का हल करना। और जैसे कि यहाँ पे निर्देश में आप देख रहे हैं, निम्नलिखित वाक्यों में प्रयुक्त नाउन्स को घेर दें और उन्हें चुनकर लिखें। इसमें जो noun का प्रयोग हुआ है उसको हमें घेरना है और उसे अलग करके लिखना भी है। तो आप जानते हैं noun के बारे में, noun दुनिया में जितने भी नाम हैं, जितने भी नाम हैं, इन सभी को हम noun कहते हैं। यानी कोई भी नाम, जिस नाम से आप पुकारते हो, किसी को पहचानते हो, वही noun है। तो यहाँ पे देखिए दिस इज सीता, तो यहाँ पे नाम कौन सा नजर आ रहा है, सीता। तो आप इसको घेरिए, यह सीता है तो इसको घेरिए इस सीता को और यहाँ पे लिख दीजिए सीता। इसमें जो है सीता noun है, ठीक है। अब देखिए दैट इज गोपाल, वह गोपाल है, इसमें जो है गोपाल noun है, तो आप इसे गोपाल को जो है यहाँ पे लिखिए गोपाल। अब देखिए राम इज पुअर, तो राम तो noun है ही। अब देखिए पुअर, पुअर जो है इसकी जो है विशेषता बता रहा है, तो ये विशेषण है, noun नहीं है। तो आप यहाँ पे राम केवल लिखिए, Ram. Sita is a girl, यानी सीता एक लड़की है, तो यहाँ पे देखिए सीता जो है noun है और प्लस गर्ल भी जो है ये noun ही है। तो यहाँ पे लिखिए सीता और दूसरा लिखिए गर्ल, गर्ल। अब देखिए राम इज अ बॉय, तो राम जो है ये noun है और प्लस बॉय भी noun है, राम एक लड़का है। तो आप पहले राम लिखिए, इसके बाद लिखिए बॉय, ठीक है। अब देखिए ही इज अ टीचर, मतलब वह एक शिक्षक है, तो यहाँ पे जो noun है टीचर है, टीचर जो है noun है यानी शिक्षक, तो यहाँ पे टीचर लिखिए, टीचर। अब देखिए शी इज माय मदर, वह मेरी माँ है, तो यहाँ पे जो है ये प्रोनाउन है और ये मदर जो है noun है, तो यहाँ पे मदर लिखिए, मदर। अब यहाँ पे देखिए दिस इज एन ऑक्स, यह एक बैल है, तो ऑक्स यहाँ पे noun है, ओ एक्स ऑक्स। अब यहाँ पे देखिए my father is a teacher, मेरे पिता एक शिक्षक है, तो यहाँ पे फादर और प्लस टीचर दोनों noun है, तो आप फादर लिखिए पहले और दूसरा लिखिए टीचर, टीचर। अब देखिए mister Sen is a doctor, तो मिस्टर सेन यहाँ पे नाम है एक और डॉक्टर भी ये noun ही है, तो आप दोनों को लिखिए मिस्टर सेन और दूसरा लिखिए डॉक्टर, डॉक्टर। अब दिस इज अ पेन, यह एक कलम है, तो यहाँ पे पेन जो है noun है, आप पेन को लिखिए। अब देखिए दैट इज अ बॉक्स, वह एक बक्सा है, तो यहाँ पे बॉक्स जो है noun है, box. My village is good, यहाँ पे देखिए माय विलेज, विलेज जो है noun है और गुड नहीं है क्योंकि इसकी विशेषता बता रहा है, तो विलेज लिखिए यहाँ पे, विलेज ये noun है। I have a cow, I have a cow, मुझे एक गाय है, तो काउ जो है यहाँ पे noun है, काउ लिखिए। अब देखिए माय शर्ट इज न्यू, यहाँ पे जो है ये शर्ट जो है ये noun है और न्यू जो है ये विशेषता इसकी बता रहा है, तो ये जो है ये शर्ट, यहाँ पे शर्ट noun है, shirt. I live in India, मैं भारत में रहता हूँ, तो इंडिया जो है यहाँ पे ये noun है, इंडिया लिखिए, इंडिया। अब देखिए दिस इज अ मैंगो, यह एक आम है, तो मैंगो यहाँ पे noun है, मैंगो। अब देखिए दीज आर बुक्स, ये किताबें हैं, तो बुक्स यहाँ पे noun है, बुक्स। अब देखिए Sheila is a nurse, Sheila जो कि नाम है और नर्स भी जो है ये नाम ही है, तो शीला लिखिए और दूसरा लिखिए नर्स, शीला एक नर्स है। अब देखिए द रोज इज रेड, गुलाब लाल है, तो यहाँ पे रोज जो है ये नाम है तो ये noun हो गया, और रेड जो है इसकी विशेषता बता रहा है, ये विशेषण है, तो यहाँ पे लिखिए रोज, रोज।